हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर एक शेयर से रिलेटेड बातें करते हैं जहाँ पर प्रमोटर ने हिस्सेदारी दोबारा बढ़ाते हुए नजर आए। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी आप सॉरी लास्ट जब हमने वीडियो बनाई थी तो मैंने आपको बताया था कि PROMOTERS ने एक और शेयर में हिस्सेदारी बढ़ाई है। जाके एक बार वीडियो को देखिएगा, आपको समझ में आएगा। तो सेम एज it is यहाँ पर एक और शेयर है जिसमें यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ती हुई नजर आई है। तो कौन सा शेयर है उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। तो भारत वायर है, जैसे कि मैं बता ही चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा और इसका टेक्निकल भी देखेंगे, फंडामेंटल भी देखेंगे, क्या यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी बन रही है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे लगभग 35% की गिरावट हो चुकी है, ठीक है। अभी वो 35% नहीं रहा है, अभी लगभग 30% के आसपास रहा है, बट स्टिल क्या अपॉर्चुनिटी है, तो उस सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, I am Smallcap Investor, channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने के फोकस करना है और चीज़ों को सीखना कैसे है सबसे पहले वीडियोस जाके देखनी है। एक एक करके वीडियोस को जाके खंगाल लीजिए, आपको बहुत सारा फायदा होता हुआ नजर आएगा, आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से यहाँ पर चीज़ें चल रही है। जैसे भारत वायर की ही अगर मैं बात करूँ तो भारत वायर हम साठ रुपये से बताते हुए नजर आ रहे हैं और साठ रुपये वाला स्टॉक चालीस चार सौ रुपये तक टच करता हुआ नजर आया है। और ऐसा नहीं है कि चार साल पहले बताया था, एक से डेढ़ साल पहले की यहाँ पर बात मैं कर रहा हूँ। जहाँ पर वीडियो देखिए दो महीने पहले, दो महीने पहले, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे दस महीने पहले, नौ महीने पहले, सात महीने पहले, ग्यारह महीने पहले, दस महीने पहले, यहाँ पर देखिए एक साल पहले, ठीक है। ये देखिए बार बार यहाँ पर बताया गया है। तो ये इसके बताने के पीछे का शायद कोई ना कोई रीजन हो सकता है, ठीक है। और चीजें आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा। बाकी यहाँ पर अगर बारीकियां सीखनी है, कैसे मैंने पहचाना, ओके, आपको एक शेयर तो चलो समझ में आ गया, बाकी के शेयर का क्या, ठीक है, वो सब चीजें सीखनी है कि शेयर क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है। तो यहाँ पर ये मेरे नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. आप इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कॉल मैसेज कभी भी। और basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये इस कोर्स में आपको समझ में आ जाएगा। कौन से शेयर भागते हैं, कौन से शेयर गिरते हैं, किसमें पोजीशन बनानी है, किसमें नहीं बनानी है, ये पूरा आपको समझ में आएगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाता है। एक बार कोर्स करने के बाद एक साल का केवल एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, ना तो फ्यूचर की जरूरत है, ना ऑप्शन की जरूरत है, ना किसी तरीके की ट्रेडिंग की जरूरत है। ये पूरी स्टडी आपको पैसा बना के दे देगी और इतना पैसा बना के दे देगी कि आप पैसे बटोरते रह जाओगे। बट एक साल का एक्सपीरियंस लेना बहुत जरूरी है इस कोर्स के बाद। बाकी साथ में काम करना है, टाइम नहीं है, इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में काम करके देखो, आपको चाहिए समझ में आएगी। तो आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर भारत वायर रोप्स की। तो साठ रुपए से जैसे मैं बता रहा हूँ कि ये शेयर को बताते आ रहा हूँ, साठ पे बताया था, अस्सी पे बताया था, सौ पे बताया था, एक सौ बीस पे बताया था, एक सौ अस्सी पे बताया था, दो सौ पे बताया था, और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं चार सौ। फिर वहां पर एक डेड एंड आ गया था, तो फिर वहां पर बताना खास मैंने समझा नहीं क्योंकि शेयर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हो चुका था। क्या करता है कंपनी, यहाँ देखिए Bharat wire slope engage in the business of manufacturing steel wire, wire ropes, strand and slings. तो यहाँ पर कंपनी क्या कर रही है, कंपनी वायर बनाती है और किस तरीके के वायर बनाती है, ओके इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर में बिल्डिंग बन रही है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है, लिफ्ट से लोग जाते हैं, लिफ्ट को ऊपर नीचे खींचने के लिए जो वायर यूज होती है ये कंपनी बनाती है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेन रोप्स, अलग अलग तरीके के रोप्स बनाते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत वायर एंड रोप्स, ये अलग अलग तरीके के यहाँ पर वायर रोप्स लिंक्स वगैरह बनाते हैं। अच्छा खासा बिजनेस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जाके एक बार देखिए इनकी वेबसाइट को विजिट करिए, आपको यहाँ पर सब कुछ समझ में आता हुआ दिखाई देगा। बाकी हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले स्मॉल कैप कंपनी है, एक हजार आठ सौ तिरानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। मतलब क्या है, मतलब है कि स्मॉल कैप शेयर है। स्मॉल कैप का मतलब क्या है कि हम हमारे चैनल का नाम भी I am small cap investor है, इसलिए SBI कर देना। बाकी स्मॉल कैप का मतलब यह है कि शेयर जब भाग रहा है तो अच्छे रिटर्न दे रहा है, नो डाउट, बट जब गिरेगा तो याद रखिए ये शेयर आपके अच्छे खासे रिटर्न को छीन भी सकता है कि डेढ़ सौ वाला स्टॉक ओके पंद्रह रुपए पे आ रहा है, दस रुपए पे आ रहा है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ओके, शायद यहाँ पर देखिए इतनी तेजी के बाद ये गिरावट हो रही है, शायद और भी नीचे आ सकता है, तो इस चीज को हमेशा माइंड में रखना है जब आप छोटी कंपनी के शेयर लेते हो। पी की बात करें, बट इससे कैसे डील किया जा सकता है वो हम अपने कोर्स में बताते हैं, तो कभी कोर्स को ज्वाइन करोगे सीखोगे तो मैं आपको बताऊंगा। स्टॉक पी बीस, इंडस्ट्री का पी इक्कीस, ओके, ना सस्ता है ना महंगा है। आर ओ सी आर ओ ई है ना ठीक ठाक नजर आते हैं। यहाँ पर देखिए रिटर्न ऑन एसेट अच्छा खासा है, कंपनी ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन इस क्वार्टर का देखोगे 49% है। इसके अलावा इंट्रिंसिक वैल्यू के आसपास शेयर चल रहा है, 10 की फेस वैल्यू है, आगे चल के स्प्लिट भी मिल सकता है। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है, 402 का हाई बनाया, 278 पे शेयर चल रहा है। चार्ट पैटर्न यहाँ पर से देखोगे तो अच्छा है, बट यहाँ पर देखोगे तो थोड़ा सा आपको आ, समझ में आ जाएगा कि क्या है क्या नहीं है। प्रॉस की बात करें बहुत सारे हैं, कॉन्स थोड़े बहुत है। इसके अलावा हम बात करते हैं ईयरली कंपनी के काम की, तो यहाँ पर पता चलेगा कंपनी कुछ टाइम से तो लगातार अच्छे खासे सेल्स करती हुई नजर आ रही है। ईयरली परफॉर्मेंस की बात करें तो कंपनी का अच्छा खासा है, है ना, मार्जिन कंपनी के बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, हाईएस्ट एवर प्रॉफिट में बैठी है, ईपीएस अच्छा खासा है, तो यहाँ पर उसी हिसाब से आप देख सकते हैं कि शेयर भागा भी है, बट उसके बाद गिरता हुआ भी नजर आया। काफी लोग कह सकते हैं सर इतना अच्छा परफॉर्मेंस फिर गिर क्यों रहा है, तो ये चीजें आपको यहाँ पर जब एक्सपीरियंस लोगे तब समझ में आएगी। बाकी कोर्स में हम यहाँ पर बताते हैं। ईयरली बेस पे यहाँ पर बात करें कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतरीन यहाँ पर दिखाई देता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। बाकी रिजर्व्स की बात करें कंपनी के अच्छे खासे रिजर्व्स है। बोरोइंग है कंपनी की जो कि घटती हुई नजर आ रही है, 600 करोड़ से 180 करोड़ के आसपास की बोरोइंग रह गई है। अच्छी बात है, वर्किंग प्रोग्रेस में 13 करोड़ रुपए लगा रखे हैं, एक पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पर देखें PROMOTERS की होल्डिंग, तो PROMOTERS की होल्डिंग 39% परसेंट के आसपास की होल्डिंग यहाँ पर है, ठीक है ना, जो 37 से यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई थी। इसके अलावा बात करें एफ आईज की, तो एफ आईज ने देखिए यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई थी। डी आईज की हिस्सेदारी यहाँ पर थोड़ी बहुत है बट घटती हुई नजर आ रही है। पब्लिक की बात करें तो यहाँ पर 56% के शेयर है, बट 56 में भी देखिए बहुत सारे लोग को ने एग्जिट भी किया है, इस चीज़ को आपको यहाँ पर भूलना नहीं है। और कुछ लोगों ने यहाँ पर एंट्री भी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो दोनों तरीके के, कुछ लोग के लिए हो सकता है कि वो भाव अच्छा है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि वो भाव थोड़ा सा बेकार है। यहाँ पर हम देख, देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि जो मैं आपको बता रहा था कि प्रमोटर ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है। तो यहाँ पर आप देखिए ज्ञान शंकर, ज्ञान Shankar investment trading company, okay, promoters यहाँ दिखाई दे रहा है आपको। देखिए 2000 मार्च 2024, इसी क्वार्टर, इसी साल की बात हो रही है, इसी महीने की बात हो रही है। एक लाख साठ हजार, बहत्तर हजार, चौंतीस हजार, तीन लाख बत्तीस हजार। तो यहाँ पर अच्छे खासे शेयर इस अलग-अलग भाव पे यहाँ पर जितनी गिरावट हो रही है उसमें धीरे-धीरे करके ये लोग खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये खरीद रहे हैं तो देखिए कंपनी के बारे में उसके मालिक से ज़्यादा, उसके कंपनी के प्रमोटर्स से ज़्यादा किसे पता है। तो अगर ये खरीद रहे हैं तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखिए, शायद पॉजिटिव हो सकता है। बट जब ये खरीद रहे हैं तो ये भी ध्यान रखना है कि ये आ, एक दो दिन के लिए नहीं खरीद रहे, ये यहाँ पर खरीद रहे हैं कुछ बड़ा आ, आ, कुछ टाइम को देखने के बाद कि हाँ एक साल तक, डेढ़ साल, दो साल तक हो सकता है कि इसी भाव पे मिले और फिर उसके बाद जब भागे तो अच्छा खासा भागे। तो शॉर्ट टर्म विजन नहीं है, लॉन्ग टर्म विजन है। अब बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है और वीडियोस को लाइक कमेंट शेयर के बाद इन नंबरों को नोट करके कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो और यहाँ पर हमारे साथ कोर्स कर सकते हो, सीख सकते हो कि कैसे मैंने ये शेयर साठ रुपये पे दिया और चार सौ को टच किया। साथ में यहाँ पर चीज़ों को दूसरे तरीके से भी आप यहाँ पर देख सकते हो साथ में काम करके। तो आगे बढ़ते हैं। तो भारत वायर की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गिरावट। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा, देखिए ये क्या है, ये 200 DMA है और जब भी इस रेंज में चीज़ें आती है ना तो पॉजिटिव बन जाती है। यहाँ पर अगर गिरता है तो फिर बहुत बुरा हो जाता है, बट अगर नहीं गिरता ना और संभल जाता है इस पर्टिकुलर लाइन में तो अच्छा होता है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर संभलता हुआ नजर आ रहा है, बट साथ में यहाँ पर देखोगे ना तो ये देखिए इन्हीं रेशो से यहाँ पर शेयर भागता हुआ भी नजर आया था, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए इधर ही बार बार आके सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो ये लाइन काफी इंपॉर्टेंट लाइन होती है और अगर ये तोड़ देती है इस लाइन को तो क्या हो जाता है, चीजें बेकार होती हुई नजर आती है। यहाँ पर जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं लाइन को अगर तोड़ा तो तोड़ने के बाद बेकार भी हो जाती है। तो इस चीज को थोड़ा सा देखिए, बाकी पॉजिटिव क्या है नेगेटिव क्या है, कभी आप मेरे इस कोर्स में ज्वाइन करेंगे ना तो मैं आपको बताऊंगा बाकी सब चीज़ क्या है क्या नहीं है। बट स्टिल यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पैटर्न बन रहा था, okay, parallel pattern, ascending parallel pattern. तो यहाँ पर देखिए चीज़ें गिरती हुई नजर आई, उसका ब्रेक डाउन हुआ तो यहाँ पर बेचने का था। बट स्टिल अब यहाँ पर क्या दिखाई देता है, क्या यहाँ से तेजी हो सकती है? तो देखिए तेजी हो भी सकती है, नहीं हो सकती, मार्केट के विजन पे डिपेंड करेगा और कंपनी के क्वार्टर के थोड़ा बहुत यहाँ पर मूवमेंट मुझे दिखाई देती है, शायद थोड़ा बहुत मूवमेंट हो, ठीक है। बट जैसे कि मैंने अभी एक वीडियो बनाई थी और बताया था कि यहाँ पर हो सकता है एक ये जो तेजी हुई है वो गिरावट का संकेत हो, सेम एज it is यहाँ पर जो तेजी हो वो दोबारा एक गिरावट का संकेत हो, तो दोनों तरीके से लेके चलना है। क्या अगले क्वार्टर के रिजल्ट कंपनी बेहतरीन दे सकती है, वो सब चीज़ आपको सोचना है। तो मुझे लगता है कि शायद एक डेढ़ साल तक अब ये शेयर या तो कंसोलिडेशन या थोड़ा बहुत भाग के कंसोलिडेशन करता हुआ नजर आएगा और इसी भाव पे चलता हुआ नजर आएगा। और अगर टूटता है ये लेवल, अगर ये 256 का लेवल तोड़ देता है तो शायद 166 तक भी आ जा सकता है। तो इस टाइम पे शायद एक ये शेयर अच्छा हो सकता है, बट स्टिल अभी बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। चार्ट ठीक ठाक नजर आता है, ठीक है, लॉन्ग टर्म का विजन है तो शायद अच्छा हो सकता है, बट शॉर्ट टर्म का विजन है तो थोड़ा बहुत घाटा हो सकता है। तो हमेशा अलग-अलग तरीके से आपको देखना होता है, आप क्या हो, कब लेना है, कब नहीं लेना है, वो चीज़ें आपको यहाँ पर खुद एनालिसिस करनी पड़ेगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को SUBSCRIBE करेगा। बाकी कोर्स करेंगे तो आपको इनसाइट पता चलेगा कि कब लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए। तो thank you so much, God bless.